प्रधानमंत्री नरेंद्र modi सरकार ने पहले मंत्रिमंडल की पहली बैठक में बड़ा फैसला लिया है। शहीदों के बच्चों को सरकार ने बड़ा तोहफा देते हुए स्कॉलरशिप में बड़ा बदलाव किया है। शहीदों के बेटों को अब हर महीने दो हज़ार पाँच सौ रुपए की स्कॉलरशिप मिलेगी, जो पहले महज दो हज़ार रुपए थी। इसमें पाँच सौ रुपए की बढ़ोतरी की गई है। वहीं लड़कियों के लिए स्कॉलरशिप को बाईस सौ पचास रुपए से बढ़ाकर तीन हज़ार रुपए कर दी गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने कहा कि हमारी कैबिनेट का यह फैसला देश की सुरक्षा करने वालों को समर्पित है। साथ ही प्रधानमंत्री स्कॉलरशिप स्कीम का दायरा भी बढ़ाया गया है। इसके अंतर्गत अब एक स्कीम का लाभ सेना और अर्धसैनिक बलों के अलावा राज्य पुलिस के उन जवानों के बच्चों को भी मिलेगा। इस कोटे का लाभ एक साल में पाँच सौ को मिलेगा। प्रधानमंत्री स्कॉलरशिप स्कीम का लाभ राज्य पुलिस के उन जवानों के बच्चों को मिलेगा जो ड्यूटी के दौरान या नक्सली हमले के दौरान शहीद हुए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi का मंत्रिमंडल आकार ले चुका है। प्रधानमंत्री के अलावा उनके मंत्रिमंडल में सत्तावन साथी हैं। इनमें चौबीस कैबिनेट और नौ राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार तथा चौबीस राज्य मंत्री हैं। विभागों के बंटवारे के बाद शुक्रवार शाम को modi सरकार की पहली कैबिनेट की बैठक हुई।